नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
गढ़वा में आदमखोर तेंदुए का आतंक जारी, घर में घुसकर बकरी का किया शिकार। चांदनी रात गुजरते ही आदमखोर तेंदुए ने रविवार रात तेतरडीह गांव के मैनेजर साव के घर में घुसकर बकरे का शिकार कर लिया है। तेंदुआ बकरे को टांग कर खेतों में ले गया और वहां उसका मांस खाकर आराम से जंगल की ओर निकल गया। बता दें, घर के दूसरे कमरे में सो रहे मैनेजर साव के बेटे और पत्नी को तेंदुए के आने की भनक तक नहीं लगी। सोमवार सुबह घटना की सूचना मिलने पर शूटर नवाब शपत अली खान तेतरडीह पहुंचे और मामले की जानकारी ली। वहीं तेंदुए को फंसाने के लिए बकरे का बचा मांस पिंजरे में डालकर रखा गया। गौरतलब है कि शनिवार रात तेतरडीह गांव से महज आधा किलोमीटर दूर तेंदुआ कुशवार गांव के प्रधान टोला में एक पेड़ पर बैठकर शिकार की फिराक में था। सरकारी स्कूलों में कल से शुरू हो जाएगी अर्धवार्षिक परीक्षा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पहली से सातवीं तक की अर्धवार्षिक परीक्षा 18 जनवरी से शुरू होने वाली है। अब तक स्कूलों में प्रश्न पत्र तक नहीं पहुंचा है। राजधानी Ranchi समेत शहरी इलाकों में सोमवार को प्रश्न पत्र नहीं पहुंच सका। ऐसे में सुदूरवर्ती इलाकों में स्थित स्कूल में प्रश्न पत्र पहुंच गया हो, इसमें संदेह है। बता दें, सरकारी स्कूलों में मंगलवार तक अगर प्रश्न पत्र नहीं पहुंचा तो 18 जनवरी से होने वाली अर्धवार्षिक परीक्षा पर संशय है। Jharkhand शैक्षणिक व अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद ने प्रश्न पत्र मॉडल तैयार कर सभी जिलों को उपलब्ध करा दिया था। जिलों की इसकी छपाई करवा कर उसे स्कूल तक पहुंचाना था। राज्य के सभी स्कूलों तक प्रश्न पत्र नहीं पहुंच सका है। पहली और दूसरी क्लास के बच्चे मौखिक परीक्षा देंगे, इसके लिए प्रश्न पत्र निर्धारित किए गए हैं, जबकि तीसरी से सातवीं के बच्चे प्रश्नों को लिखित जवाब देंगे। Jharkhand के संताल आदिवासियों ने कफन प्रथा पर लगाई रोक। हजारीबाग, रामगढ़ व बोकारो जिले के संताल आदिवासी बहुल गांव में कफन प्रथा पर रोक लगा दी गई है। सोमवार को चुरचू प्रखंड के आदिवासी बहुल गांव कजरी भुरकुंडा में आयोजित संताल समाज बैठक में उक्त निर्णय लिया गया। बैठक के बाद जानकारी दी गई कि तीन जिले में कफन प्रथा को समाप्त कर दुखी परिवार के परिजनों को सहयोग राशि देकर सहायता प्रदान किए जाने का प्रस्ताव पारित किया गया। कफन सिर्फ घर और अपने गोतिया के लोग ही देंगे, अन्य रिश्तेदार और गांव के लोग कफन के बदले नगद राशि देंगे। मौके पर उपस्थित सभी लोग एक जगह धन जमा कर पीड़ित परिवार को देंगे, इससे परिवार की आर्थिक मदद हो सकेगी। बैठक में जोड़ाकारम, परसाबेड़ा, रामदागा, बहेरा, फुसरी, बदुलतवा गांवों से आए लोग मौजूद थे।
Ranchi के आईआईएम हॉस्टल में शव बरामद। Ranchi आईआईएम हॉस्टल में छात्र का शव बरामद हुआ है। इस घटना से पूरे कैंपस में सनसनी है। वहीं प्रबंधन की परेशानी पर बल बढ़ गए हैं। नगड़ी थाना क्षेत्र स्थित आईआईएम हॉस्टल में शिवम पांडे नाम के छात्र का शव बरामद किया गया। पूरे मामले में पुलिस द्वारा जांच की जा रही है। बता दें, राजधानी के नगड़ी थाना क्षेत्र स्थित आईआईएम हॉस्टल में शिवम पांडे नाम के छात्र का शव बरामद किया गया। शिवम का शव संदिग्ध अवस्था में मिला है, लेकिन उसके दोनों हाथ बंधे हुए हैं। इस मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंच गई है। हत्या और आत्महत्या दोनों ही बिंदुओं पर मामले की तफसील की जा रही है। Jharkhand के लाल ईशान किशन का प्लेइंग ग्यारह में खेलना तय। भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाले वनडे सीरीज में ईशान किशन का खेलना तय है। इसकी वजह है कि केएल राहुल को आराम करने के लिए भेज दिया गया है। भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन क्रिकेट मैचों की वनडे श्रृंखला की शुरुआत 18 जनवरी से होगा। इस क्रिकेट सीरीज का पहला मुकाबला हैदराबाद में होगा। 18 जनवरी बुधवार को दोपहर डेढ़ बजे से मैच खेला जाएगा। इस मैच में ईशान किशन और सूर्यकुमार यादव के प्लेइंग में खेलना लगभग तय हो गया है। बता दें, भारतीय क्रिकेट टीम को अपने ही स्टेडियम में न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज खेलना है। नौ महीने में बजट का पचास फीसदी राशि भी नहीं खर्च पाई Jharkhand सरकार। राज्य में चालू वित्तीय वर्ष के अंतिम तिमाही तक बजट राशि की छप्पन प्रतिशत ही खर्च हो सकेगी। पिछले नौ महीने में खर्च की बेहद धीमी रफ्तार होने की वजह से कुल राशि की पचास फीसदी भी खर्च नहीं हो पाएगी। बता दें, Jharkhand में हर वर्ष भारी भरकम बजट पेश करने की परंपरा रही है। हालत यह है कि राज्य गठन के 22 वर्षों में सरकार के द्वारा पेश किए गए बजट को देखें तो राज्य गठन के बाद से अब तक 20 गुना वृद्धि हुई है। इन सब के बीच खर्च की स्थिति को देखें तो हर वित्तीय वर्ष के अंतिम तिमाही में खर्च तेजी से होती है। चालू वित्तीय वर्ष में भी यही ट्रेंड दिख रहा है। अंतिम तिमाही जनवरी से मार्च के बीच Jharkhand सरकार यदि बजट प्रावधान के अनुरूप खर्च करेगी तो उसे छप्पन प्रतिशत राशि खर्च करनी होगी। विधायक कैश कांड मामला। कैश कांड में फंसे कांग्रेस के तीनों विधायकों को ईडी ने पूछताछ के लिए जोनल ऑफिस में बुलाया था। मंगलवार को नमन बिक्सल कोगाड़ी को ईडी दफ्तर जाना था, लेकिन अलग अलग कारणों का हवाला देकर तीनों विधायक ईडी के सामने पेश नहीं हुए। बता दें, Jharkhand कांग्रेस के निलंबित विधायक नमन बिक्सल कोगाड़ी भी ईडी के समन पर ईडी के दफ्तर नहीं पहुंचे। मंगलवार को नमन को एजेंसी ने समन देकर पूछताछ के लिए बुलाया था। नमन ने भी अपने वकील के माध्यम से पत्र भेजकर ईडी से दो सप्ताह की मोहलत मांगी है। इससे पहले दो अन्य निलंबित विधायक इरफान अंसारी और एस कच्छप भी ईडी के बुलावे पर नहीं पहुंच समय की मांग कर चुके हैं।
बच्चों को दी जाती है मोबाइल चोरी की ट्रेनिंग। अपराधी मोबाइल चोरी करने के लिए बच्चों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके लिए बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है। इसके बाद उन्हें अलग अलग जगहों पर लगा दिया जाता है। इन बच्चों को प्रति मोबाइल एक हज़ार से लेकर दो हज़ार रुपये तक दिए जाते हैं। Jharkhand के साहेबगंज जिला अंतर्गत राजमहल और तीन पहाड़ इलाके में बच्चों को मोबाइल चोरी की ट्रेनिंग देने वाली पाठशाला चलाई जा रही है। इन पाठशालाओं के संचालक बड़ी संख्या में बच्चों को ट्रेंड करने के बाद उन्हें बड़े शहरों और महानगरों में भेज रहे हैं। उसके बाद इन बच्चों की अलग अलग इलाकों में बाकायदा ड्यूटी लगने से लेकर उन पर निगरानी तक का काम गिरोह के सरगनाओं के जिम्मेदारी रहता है। पाकुड़ से भारी मात्रा में विस्फोटक जब्त। Jharkhand के पाकुड़ जिले में रद्दीपुर ओपी पुलिस ने बीते सोमवार देर शाम सुंदर पहाड़ी गांव की स्थित सियाराम धर्मकांटा के पास छापेमारी कर अवैध विस्फोटक के साथ पश्चिम बंगाल के एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार आरोपी पश्चिम बंगाल के मुरारोई थाना क्षेत्र के नोयानी गगड़ा गांव निवासी रेजाउल करीम उर्फ किरण शेख है। पकड़े गए युवक को मंगलवार सुबह स्वास्थ्य परीक्षण कराकर पाकुड़ जेल भेज दिया गया है। बता दें, विस्फोटक जब्त मामले को लेकर एएसआई सह वादी अरुण ठाकुर ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया है। धनबाद शहर के लोग कितना पीते हैं शुद्ध पानी, टीम करेगी जांच। स्वच्छता सर्वेक्षण में बहुत हद तक बेहतर न कर पाने के बाद अब Jharkhand के धनबाद नगर निगम को जल सर्वेक्षण से काफ़ी उम्मीदें हैं। निगम का दावा है कि पानी पर काफ़ी काम किया है। तालाबों के संरक्षण से लेकर एसटीपी वगैरह से पानी शुद्ध कराने का भी काम किया जा रहा है। स्वच्छता सर्वेक्षण की तर्ज पर राष्ट्रीय स्तर पर जल सर्वेक्षण के सिलसिले में पाँच सदस्यीय केंद्रीय टीम धनबाद पहुंच चुकी है। अगले पाँच दिनों तक धनबाद में रहकर नगर निगम की ओर से जल स्रोतों से संबंधित दी गई जानकारियों की सत्यता परखेगी। पचास लाख रुपए तक की शराब की 500 से अधिक पेटियां जब्त। एनएच 133 पर पगवारा पहाड़ी के पास हंसडीहा थाना की पुलिस ने सोमवार की देर रात हरियाणा में रजिस्टर्ड एक बड़े कंटेनर से भारी मात्रा में शराब जब्त की है। हालांकि अभी शराब की पेटी की गिनती नहीं की गई है, लेकिन पुलिस सूत्रों के अनुसार संख्या 500 से ऊपर हो सकती है। जब्त शराब की कीमत लगभग 50 लाख रुपए तक आंका जा रहा है। पुलिस को देख कंटेनर व ट्रक के चालक, खलासी व अन्य फरार हो गए। पुलिस ने कंटेनर व दो अन्य वाहनों को जब्त कर लिया है। बता दें, थाना प्रभारी सुगना मुंडा के अवकाश पर रहने के कारण एसडीपीओ के हंसडीहा थाना पहुंचने के बाद इस मामले की सटीक जानकारी मिल सकेगी।
हेमंत सोरेन 12 फरवरी को करेंगे Jharkhand के डीजीपी की नियुक्ति। Jharkhand सरकार ने सोमवार को सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि उसे यूपीए से तीन वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों के नाम मिले हैं। वर्तमान डीजीपी नीरज सिन्हा के पद छोड़ने के बाद 12 फरवरी को उनमें से एक को नए डीजीपी के रूप में नियुक्ति किया जाएगा। Jharkhand के मौजूदा डीजीपी नीरज सिन्हा ग्यारह फरवरी 2023 को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की पीठ ने बयान पर संज्ञान लिया और Jharkhand सरकार और वर्तमान डीजीपी के खिलाफ एक अवमानना याचिका को निरस्त कर दिया। याचिका में आरोप लगाया गया है कि सिन्हा इकतीस जनवरी 2022 को सेवानिवृत्त होने के बाद भी इस पद पर बने हुए हैं। Jharkhand सरकार की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने पीठ को बताया है कि यूपीएससी ने 5 जनवरी को तीन नामों का चयन किया था, हम उनमें से एक को 12 फरवरी को नियुक्त करेंगे। Jharkhand में मौसम का मिजाज अभी बदलता रहेगा। राज्य में एक के बाद एक पश्चिमी विक्षोभ का असर हो रहा है। इसमें मौसम साफ होने के बाद बादल छाए रहेंगे। 17 जनवरी को मौसम साफ रहेगा। इसके बाद 18 से एक और पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है। यह उत्तर भारत में सक्रिय हो रहा है। इसका आंशिक असर Jharkhand में भी रहेगा। इसके असर से Jharkhand के कई इलाकों में बादल छाए रहेंगे। बादल छाए रहने से न्यूनतम तापमान थोड़ा चढ़ सकता है। वहीं 19 और 20 जनवरी को सुबह में कोहरा व दिन साफ रहेगा। 21 जनवरी से एक बार फिर पश्चिम विक्षोभ आ रहा है। इसका असर एक से दो दिनों तक रहेगा। इससे आकाश में एक बार फिर बादल छाए रहेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.